के मंत्री स्वतंत्र देव सिंह का एक बयान आया है। उन्होंने कहा है कि आ, किसानों को जिस तरह से भड़का रही थी विपक्ष, अब युवाओं को भी भड़का रही है विपक्ष।
अच्छा तुम सबको मारते जाओ। तुम नोटबंदी से देश की अर्थव्यवस्था को चौपट करो, विपक्ष कुछ नहीं बोलेगा, देश की जनता खामोश अपने घरों में बैठी रहे। तुम महँगाई से माताओं बहनों की रसोई उनके चूल्हे को बर्बाद कर दोगे, देश की जनता खामोश रहे, चुपचाप महँगाई बर्दाश्त कर ले। तुम देश की संपत्तियाँ, रेल, सेल, कोल, एलआईसी सब बेच दोगे, देश की जनता खामोश रहे। तुम Agnipath योजना के तहत हमारे नौजवानों को प्राइवेट कंपनियों का गुलाम बनाने जा रहे हो, उनको सिक्योरिटी गार्ड और उनके घर की रखवाली करने की नौकरी देने जा रहे हो। आप चाहते हैं पूरे देश का नौजवान और पूरा विपक्ष इस पे खामोश रहे। मैं ये कहना चाहता हूँ, लोकतांत्रिक ढंग से डेमोक्रेसी में हमको अपने अधिकारों के लिए आवाज उठाने का हक है और वो इस देश के नौजवानों को भी करना चाहिए, सभी वर्गों को करना चाहिए। जो वर्ग दुखी होगा वो करेगा इसको, वो करेगा। मैंने कहा तो आपको, नोटबंदी से, जीएसटी से, देश की संपत्तियाँ बेच के, महँगाई से, Agnipath योजना से पूरे देश को बर्बाद कर दिया इन लोगों ने। और हर चीज को एक जुमले के रूप में प्रस्तुत करते हैं। अब नाम ऐसा भारी भरकम दे दिया, अग्निवीर बनो, Agnipath, हैं? Agnipath बनेंगे सांसद विधायक के लड़के भाजपाइयों के, इनके मंत्रियों के बेटे जो है वो अग्निवीर बनेंगे। भर्ती करा दें, स्वतंत्र देव सिंह जी अपने बेटों को भर्ती करा दें सेना में, अग्निवीर बनवाएँ, बनवाएँ। ज्यादातर के तो परिवार नहीं है, तो मैं उस पर कोई टिप्पणी कर नहीं सकता, ना मोदी जी के, ना खट्टर जी के, ना योगी जी के। लेकिन जिनके परिवार हैं उन मां बाप का दर्द जाकर पूछिए। बहुत सारे नौजवानों ने आत्महत्या कर ली, पेड़ पे लटक के मर गए सेना की तैयारी करते करते कि एक नौकरी मिल जाएगी सेना में। चिट्ठी लिख के मरा हरियाणा का नौजवान कि बापू अगले जन्म में सेना में जाऊँगा। तो ये हालत बनी है देश की।